Hello everyone, welcome to feedback academy. I am PV Sharma and इस वीडियो में हम लोग Current Affairs के जितने भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज एंड इंफॉर्मेशंस हैं फोर्थ ऑफ जून 2020 के, वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, Current Affairs से रिलेटेड कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो आज के दिन में आपसे छूट जाएगा अगर आपने ये वीडियो देखी। प्लस हम लोग टेक्निक्स भी डिस्कस करेंगे, कुछ ट्रिक्स डिस्कस करेंगे जिससे आप उन क्वेश्चंस को आसानी से याद कर सकें। और वही नहीं, अगर ये आप टिप्स एंड ट्रिक्स ने स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस और सब्जेक्ट्स में यूज़ करते हैं तो वो भी आप आसानी से याद कर सकते हैं। प्लस इस वीडियो में हम आपको लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस भी बताएंगे जिससे कि आपको पता चल सके कि आजकल कौन सी कौन सी वैकेंसीज आ रखी हैं और उनको अप्लाई कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको एक ही वीडियो में मिल जाएंगी, तो आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस शेड्यूल के हिसाब से हम लोग वीडियोज़ अपलोड करते हैं। पाँच बजे हमारी रिवीजन वीडियो आती है एंड सात बजे ये जो मेन वीडियो है Current Affairs से रिलेटेड वो आती है। राइट, टेलीग्राम ग्रुप से आप हमारी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सब्सक्राइबर्स के लिए बिल्कुल फ्री है और सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल फ्री है। एक लाल बटन है नीचे, इस पर सब्सक्रिप्शन लिखा है, उसको करेंगे प्लस बेल दबाएंगे तो आपके पास अपने आप ही वीडियोस प्लस पीडीएफ्स आ जाएंगी। ओके, सो इसी मैसेज के साथ चलिए फिर आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग थोड़े important appointments पढ़ेंगे। ये कुछ APPOINTMENTS हुए हैं हाई कमिश्नर्स के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में। तो इनके अलग-अलग क्वेश्चन बनाने की बजाय मैंने एक ही स्लाइड में बता दिया जिससे कि याद करने में आसानी हो। ठीक है, सो ये टेबल है, चार हाई कमिश्नर्स हैं। सबसे पहले जो हैं वो हैं सुशील सिंघल, वो बने हैं पापुआ न्यू गुइना के हाई कमिश्नर। ठीक है, इंडिया के एम्बेसडर एक तरीके से। ये आप देख सकते हैं मैप में पापुआ न्यू गुइना कहाँ पे आता है, ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है। ठीक है, and Pacific Ocean ring of fire जो जितनी भी कंट्रीज है वहाँ पे आते हैं। And he is mister Sushil Singhal. Next है गायत्री कुमार जी। गायत्री कुमार कहाँ कहाँ की एम्बेसडर बनी है? वो बनी है यूके की एम्बेसडर। ये आप मैप में देख सकते हैं, यूनाइटेड किंगडम, राइट। तीसरे आते हैं सिबी जॉर्ज। सिबी जॉर्ज जो हैं वो Kuwait के हाई कमिश्नर बने हैं। Kuwait आप देख सकते हैं, इट्स एन एशियन नेशन। ठीक है, Kuwait यहाँ पे आता है। ओके, सो एंड लास्ट जो है, लास्ट है रवीश कुमार जी। रवीश कुमार जी हैं, ठीक है, Finland के हाई कमिश्नर बने हैं। तो Finland भी एक यूरोपियन नेशन है। तो चारों मैप के थ्रू एंड फोटोज के थ्रू आप इन चारों को याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है, अगर हम क्वेश्चंस की बात करें सो क्वेश्चंस में सबसे पहला है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने अल्ट्रा स्वच्छ नाम का एक डिसइंफेक्शन यूनिट बनाया है। वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? वो ऑर्गेनाइजेशन है DRDO। सो DRDO की फुल फॉर्म क्या है? DRDO है defence research and development organisation. इनके चेयरमैन कौन है? इनके चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी, राइट। ये आप फोटो में देख सकते हैं। इनको याद कैसे करेंगे? अब जी सतीश रेड्डी को याद कैसे करेंगे? देखो, DRDO एक डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन है और हमको पता है डिफेंस वाले हमेशा रेडी रहते हैं। प्रॉब्लम आती है तो वो सबसे पहले आते हैं हेल्प करने के लिए, मतलब हमेशा अवेयर रहते हैं, ठीक है, और इनके नाम में ही रेडी है। यहाँ से हम थोड़ी सिमिलैरिटी बना के ये क्वेश्चन याद कर सकते हैं कि जी सतीश रेड्डी जी DRDO के चेयरमैन हैं। इन दोनों चीज़ों को मिला के एक स्टोरी बना के छोटी सी हमारे माइंड में ये दोनों चीज़ें हम लोग याद कर सकते हैं। अब ये जो डिसइंफेक्शन यूनिट है अल्ट्रा स्वच्छ, ये क्या करेगा? डिसइंफेक्ट करेगा ये मटेरियल्स को, like personal protective equipment, PPEs को हो गए, फैब्रिक्स हो गई, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हो गए, मोबाइल्स वगैरह जो हम यूज़ करते हैं, ठीक है, पूरे दिन में इन सब चीज़ों को ये डिसइंफेक्ट करेगा। ये दो वेरिएंट्स में अवेलेबल है, एक तो ओजोनेटेड स्पेस और एक ट्राईनेत्र टेक्नोलॉजी। आपको ये चीज़ याद नहीं करनी है, आपको जो याद करना है इस क्वेश्चन में, एक तो DRDO, अल्ट्रा स्वच्छ, ठीक है, और उनके चेयरमैन, तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, राइट। एंड हेडक्वार्टर्स उनका है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Moody's investor service lowers India sovereign rating to. Moody's एक इंटरनेशनल फाइनेंस एजेंसी है, ये उनका फोटो है। तो इन्होंने क्या करा है, सॉवरेन रेटिंग डिग्रेड करी है इंडिया की from B A two to B A three. इसका मतलब क्या है, ये रेटिंग क्या बताती है? ये रेटिंग बताती है कि किसी भी देश में अगर कोई बाहर से इन्वेस्टर आ रहा है तो वो इन्वेस्टर कितना सेफ है, उसकी इन्वेस्टमेंट कितनी सेफ है। तो बी ए थ्री जो होती है वो बहुत ही पुअर रेटिंग है, इसके बाद सिर्फ जंक स्टेटस बचता है, मतलब कि वो कंट्री बिल्कुल ही जंक है, ठीक है। सो बी ए थ्री रेटिंग हमारी बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन जितनी जितने भी मेजर्स हुए हैं, जो जी डी पी ग्रोथ हमारी डिप्लीट हुई है, जितने भी हम लोगों के डेवलपमेंट के जो काम थे वो रुक गए हैं, उन सब की वजह से सारे फैक्टर्स को साथ में लेके ये जो रेटिंग है वो डिग्रेड हुई है। और इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर्स है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में। ये एक अमेरिका की एजेंसी है, तो इसलिए ही इसको थोड़े इंडिया वाले सीरियसली भी लेते हैं। हमारी, हम लोग कोप अप करेंगे कोविड नाइन्टीन से, कोरोना वायरस पेंडेमिक से, उसके बाद ये रेटिंग उम्मीद करते हैं कि फिर से B A two and eventually B A one में आ जाएगी। Which port has been renamed as Shyama Prasad Mukherjee port? Shyama Prasad Mukherjee port एक पोर्ट का नाम चेंज हुआ है, ये है श्यामा प्रसाद जी। वो कौन से पोर्ट का नाम चेंज हुआ है? वो हुआ है कोलकाता पोर्ट का नाम। कोलकाता पोर्ट जो है वो पहला रिवराइन पोर्ट है इंडिया का। रिवराइन पोर्ट वो होता है जो किसी रिवर के साइड में होता है, ठीक है। यूजुअली आपने देखा होगा पोर्ट जो होते हैं वो ओशन या सीज के पास होते हैं, मगर कोलकाता पोर्ट जो है वो एक रिवराइन पोर्ट है जो हुगली रिवर के पास है, ठीक है, और वो ओनली रिवराइन पोर्ट है इंडिया का, राइट। श्यामा प्रसाद जी कौन थे? वो एक बंगाली लीडर थे, एमिनेंट जूरिस्ट थे एंड एकेडमिशियंस थे, ठीक है, बहुत ही बड़े लीडर थे वो बंगाल के, इसलिए उनके नाम पे कोलकाता पोर्ट का नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडिया की rank startup ecosystem ranking report में कितनी हो गई है? इंडिया की रैंक हो गई है ट्वेंटी थर्ड, और ये कितनी प्लेसेस से गिरी है? ये गिरी है सिक्स प्लेसेस से। इसको स्टार्टअप ब्लिंक एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो रिलीज करता है। ये बताता है कि एक स्टार्टअप के लिए एक कंट्री कितनी फीजिबल है, कितना उसमें इकोसिस्टम है, कितने रिसोर्सेज वो प्रोवाइड करती है एक स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए।
राइट। जो टॉप कंट्रीज है उनमें सबसे पहला नाम है यूनाइटेड स्टेट्स, फिर आता है UK, England, Israel, Canada and Germany. Cities में बात करें तो सिटीज़ में सबसे पहला नाम है सैन फ्रांसिस्को बेगा, ठीक है। ये सिटीज़ का है, सिटीज़ की फर्स्ट रैंकिंग है, ये कंट्रीज़ की फर्स्ट रैंकिंग है, तो इसलिए मैंने इन दोनों को साथ लिख दिया। सिटीज़ में आपको बाकी या-, रैंकिंग याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ फर्स्ट रैंकिंग याद करिए। एंड कंट्रीज़ में US is the first country according to this startup blink organisation, जिसमें स्टार्टअप के लिए इकोसिस्टम बेस्ट है, राइट। नेक्स्ट है कि कौन नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के चेयरमैन एंड एमडी बने हैं। इनमें से कौन, जो चारों ऑप्शन देख रहे हैं वो कौन बने हैं। एनएफएल का लोगो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। एंड वीरेंद्र नाथ दत्त ये बने हैं हमारे chairman and managing director NFL के, ठीक है। सो इनको भी आप फोटो से याद करिए। देखो किसी भी क्वेश्चन को अगर आप स्टोरी नहीं बना पाते हो ना, तो उस क्वेश्चन को याद करो कि ज़्यादा से ज़्यादा उसके फोटोज़ देखो, विजुअलाइजेशन ज़्यादा करो, जिससे कि जब आप एग्जाम दोगे तो जैसे ही आप कोई चीज़ पढ़ोगे तो उससे रिलेटेड जो मेंटल पिक्चर क्रिएट होगी माइंड में, वो फोटो से आप उसका आंसर अच्छी तरह कर पाओगे और फिर आपको सही आंसर भी कर पाओगे, आप गलत आंसर नहीं करोगे, ठीक है। सो या तो दो तरीके होते हैं किसी चीज़ को याद करने के, या तो होता है मूवी ट्रिक, जैसे एक मूवी होती है ना, उसमें क्या होता है कि एक स्टोरी बनती है, तो या तो एक छोटी सी स्टोरी बना लो, जैसे कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में करा था सतीश रेड्डी जी के साथ, या फिर अगर आप स्टोरी नहीं बना पा रहे हो तो कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा विजुअल विजुअलाइजेशंस की अपने माइंड में, जिस इसीलिए यही रीज़न है कि मैं हर क्वेश्चन में हर ऑर्गेनाइजेशन का सिंबल बताता हूँ, हर ऑर्गेनाइजेशन में जिनके बारे में बात हो रही है उनकी फ़ोटो दिखाता हूँ, जिससे कि एक मेंटल पिक्चर क्रिएट हो सके एंड याद आसानी से हो सके, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाइसिकल डे हम लोग मनाते हैं, बाइसिकल डे हम लोग कौन सी डेट को मनाते हैं? ये हम लोग मनाते हैं थर्ड ऑफ जून को। और आप इस फोटो से आप आसानी से पता कर सकते हैं कि ये किसने स्टार्ट करा था, ये करा था यूएन ने, बिकॉज यूएन का सिंबल है ना ये, तो यूएन ने, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने स्टार्ट करा था ये अप्रैल 2018 को। तो इसमें हम लोग क्या प्रमोट करते हैं, ये हम लोग क्यों मनाते हैं? बेसिकली हमको प्रमोट करना है हेल्थ, हमको प्रमोट करना है कि हम डिजीजेस से कैसे बचें, हम टॉलरेंस कैसे इंक्रीज करें अपनी, ठीक है, लोगों के प्रति, प्लस हमारी खुद की इम्यूनिटी वगैरह कैसे इंक्रीज करें, because bicycle is the best thing जिसमें हम लोग का बहुत फिजिकल एक्टिविटी होता है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली होता है, वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही यूजफुल है एक बाइसिकल राइड अगर हम ले रहे हैं instead of going by any automobile, right. So इन सब चीज़ों को प्रमोट करने के लिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने थर्ड ऑफ जून को international world bicycle day declare करा था, ठीक है। अब क्योंकि यूनाइटेड नेशंस के बारे में बात हो रही है तो सेक्रेटरी जनरल जो होते हैं यूनाइटेड नेशंस के वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट, एंड हमने उनके बारे में बता भी रखा है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल कौन है, ओके।
नेक्स्ट है pan India real time market in electricity, ये किसने लॉन्च करा है न्यू दिल्ली में अभी रिसेंटली? तो ये लॉन्च करा है हमारे आर के सिंह जी ने। आर के सिंह जी कौन है? आर के सिंह जी हैं skill development and entrepreneurship ministry के मिनिस्टर। ओके, ये ministry of skill development and entrepreneurship है एंड ये आर के सिंह जी हैं, राइट। तो इन्होंने क्या करा है, एक real time market in electricity ये पोर्टल है, इसको लॉन्च करा है। Okay, through video conferencing. Obviously अभी भी कुछ भी लॉन्च हो रहा है ना तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही होगा, ठीक है। और किसी की तरह पर्सनली जाके कुछ भी लॉन्च कोई भी मिनिस्टर नहीं कर पा रहा है और ना वो करना भी चाहिए बिकॉज ऑफ ऑब्वियस रीजंस। अब ये कुछ जॉब नोटिफिकेशंस हैं जो आप देख सकते हैं। इन सब नोटिफिकेशंस के जो ऑफिशियल वेबसाइट्स लिंक हैं हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, तो वहाँ से आप इन सबको एक्सेस कर सकते हैं। डायरेक्टली आप नोटिफिकेशंस पे जाइए, ठीक है, लिंक क्लिक करिए, नोटिफिकेशंस पे जाइए एंड फिर एक करियर पेज होता है वेबसाइट पे जाके, राइट। तो करियर पेज पे जाके आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। और आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे डायरेक्टली ज्वाइन करिए, तो उससे आपको क्या होगा कि पीडीएफ आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। तो एचएएल में वैकेंसी आई है, अभी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में वैकेंसीज आई हैं, नेशनल हेल्थ मिशन की वैकेंसीज आई हैं एंड एसबीआई की भी वैकेंसीज आई हैं। ओके, सो इन सब की वैकेंसीज की डिटेल ऑलरेडी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी है, ये आप पीडीएफ से पढ़िएगा क्योंकि अभी हम लोग डिस्कस करने लगे तो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, है ना। यही है आज की वीडियो, इतनी ही है। आपको कैसी लगी, ठीक है, जो क्वेश्चन मैंने पूछा है उसका क्वेश्चन का जवाब दीजिए, राइट। सो जिस जो भी जवाब देगा उसको हम लोग एक शाउट आउट देंगे कि किसने जवाब दिया। पाँच बजे शाम को हमारी इसी वीडियो की एक रिवीजन वीडियो होगी, मुश्किल से दो मिनट की वीडियो होती है, तो उसमें आपको इस सारे क्वेश्चंस को आंसर करना है एंड अपना स्कोर इवेल्युएट करना है कि आपने कितना स्कोर करा, जिससे कि आप, आपका माइंड सेटिस्फाई हो जाए कि यार मैंने अच्छा स्कोर कराया, अब मेरे को ये क्वेश्चंस आते हैं। माइंड को सेटिस्फाई करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर हमारा माइंड कुछ सोच लेता है ना कि मुझे वो सब्जेक्ट नहीं आता, तो वो आप सब्जेक्ट कितना भी पढ़ लो आपको नहीं ही आता। टेस्ट इसलिए भी देते हैं ताकि अच्छा स्कोर करके हम लोग हमारे माइंड को कन्विंस कर सके कि हमको ये सब्जेक्ट बहुत अच्छी तरह आता है, राइट। सो इसलिए इंपॉर्टेंट है वो रिवीजन वीडियो देखना। ओके, बाकी आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे एंड ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे हम लोग एक्टिव डिस्कशंस करते हैं, जो भी हमारे लेटेस्ट न्यूज़ है, जो भी लेटेस्ट कुछ हम लोग अपलोड करने वाले हैं, वहाँ से आप लोग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, राइट। सो आज की वीडियो में इतना ही है। Thank you for joining and we hope to see you at five P M. Okay, thank you very much.